हाई फ्रेंट्स मैं कल इतना आप सभी का स्वागत करती हूं सान्या गार्डनिंग चैनल में आज हम बात करेंगी कि यानि की बेला के प्लांट की हम गर्मियों में इसकी कियर किस तरह से करें जिस पर इसे बहुत ही ज्यादा फ्लावरिंग हो और हमारा प्लांट हेल्दी रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेजेगा और बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुर भी मत भूलिएगा जिससे कि मैं जो भी न्यू वीडियो चालो उसकी नो सब्सक्राइब करने लगती है और अप्रेल में तो इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है यह देखिए मेरे प्लाइंट में फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है और इसमें बहुत सारे बर्ट्स आने स्टार्ट हो गया है तो जिन्हों ने अपने प्लाइंट में प्रूनिंग ना करें क्योंकि अब जूसका ग्रोथ पिरियद इस्टार्ट हो गया है तो अब अगर वो इसके प्रांट की हाड प्रूनिंग करेंगे तो हमारा जो प्लांटे पर फ्लावरिंग नहीं करेंगा सिफ उसमें लेव्स लीवस ही रह जाएंगी तो हाड one remove कर दीजे तो इससे यह होगा कि जो हमारा प्लांट है उसकी ग्लिट के लगेगी नहीं चाह कि एधर इधर रुटर कहीं नहीं जाएगी वह हमारे प्लावरिंग जाएंग लाइगी और हमारे प्लांट उर्छ करें हैं वह समय में तो में फॉड़ी थोड़ी सूरी कर दे दिदा है किया में। झ्यान रखना है कि ये जैस्मिन इट में रखने वाला प्लांट है आप इसको फुल और आइंगा तभ 보न अच्छिए और अगर आप इसुए कर दिखाना है कि जैस्मीन को आप रेगुलर वाटरिंग करें आप आपका वेल्डेंड पॉट है तो गर्मियों में इतनी जादा गर्मी रहती है कि हमारा जो पॉट है उसकी जो स्वाइल है वह एकी दिन में सूख जाएगी तो आप इसको रेगुलर वाटरिंग करें तभी यह बहुत अच्छे से ग्रोव करेंगा और आप इसको अब हर 15 दिन पर अच्छे से से कंपोज्ट देना पड़ेगा जिससे की क्योंकि इसका फ्लावरिंग टाइम है और फ्लावरिंग टाइम पे इसको बहुत ही ज्यादा एनर्जी की जरुत रहती है इसको कंपोज्ट मे अगर आपका 12 इंच का पॉट है तो बोन मिल आप 5 ग्राम तक उसमें मिक्स कर दीजे सभी को और तब इसको ऐसी कंपोज्ट दीजे तो यह बहुत ही आच्छे से ग्रोव करेगा इससा बाते हैं जो कि इसको ग्रोव करने के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है इसकी के लि हमें अपने प्लांट्स को पॉट में ज़्यादा देना पड़ता है क्योंकि पॉट में इतना स्वेस नहीं होता है कि वह अच्छे से ग्रोव कर पाए तो इसके लिए हमेशा इसकी केर करना बहुत ही जरूरी होता है तो मिराज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में करिये वा थेंक यू